करने की हमने सीरीज शुरू की थी, वो बीच में बाधित हो गई थी, लेकिन फिर मैं आज उस सीरीज के साथ उपस्थित हूँ। और आज मैं जिनका इंटरव्यू साझा करने जा रहा हूँ उनका ऑप्शनल विषय एल एस डब्ल्यू है और ग्रेजुएशन इनका इलेक्ट्रिकल से है। अट्ठाईस एक दो हज़ार इक्कीस के इंटरव्यू है। बोर्ड के चेयरमैन करीमी सर थे और तीन और भी सदस्य बोर्ड में थे। इनसे पहला प्रश्न पूछा गया जो सारे बच्चों से लगभग पूछा जा रहा है कि आपका ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट क्या है, ऑप्शनल सब्जेक्ट क्या है, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के बाद भी एल एस डब्ल्यू क्यों लिया, मोदी सरकार द्वारा महिलाओं एवं बच्चों के लिए पांच योजनाओं का नाम बताइए, आशा कौन है, उनके क्या उनके कार्य बता सकते हैं आप, आशा हिंदी टर्म है या फिर इसकी कोई फुल फॉर्म है, आपका पोस्ट प्रेफरेंस क्या है, आपकी हॉबी क्या है। इसके बाद जब इन्होंने योगा प्लस खेल कूद में मुझे रुचि है बताया, इसके बाद खेल में क्या, तो इन्होंने क्रिकेट बताया। तो क्रिकेट में अभी तक इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में पिंक बॉल से टेस्ट हुआ। पिंक बॉल से क्यों हुआ, वाइट बॉल से क्यों नहीं हुआ। साइड स्क्रीन किस कलर का होता है। अगर आप एसडीएम हैं तो गांव के लिए पांच कार्य क्या करेंगे। अगर आप एसडीएम हैं तो पीडीएस के अंतर्गत दुकानदार के खिलाफ या कुछ खामियों के, के खिलाफ आपका एक्शन प्लान क्या होगा। धोनी और कोहली में से आप किसे बेहतर मानते हैं? अगर आप धोनी को मानते हैं तो क्यों मानते हैं? धोनी और कोहली में बेहतर कप्तान आपको कौन लगता है और क्यों? इसके बाद इनसे पूछा गया कि कोरोना के जो केसेस थे वो बिहार में काफ़ी तेज़ी से बढ़े, लेकिन फिर अचानक से तेज़ी से गिरने लगे, इसका आप कारण क्या मानते हैं? योग आप कब से कर रहे हैं? अष्टांग योग के आठ तत्व बताएं। आठवां हम कौन कौन सा करते हैं? आसन, प्राणायाम एवं ध्यान इन्होंने बताया। इसके बाद बिहार में एक विश्वव्यापी योग संबंधित केंद्र है, उसका वो कहाँ पे स्थित है? तो मुंगेर का के बारे में पूछना चाह रहे थे बेसिकली। वहाँ कभी गए हैं? आप कौन सा आसन करते हैं? सूर्य नमस्कार में कितने स्टेप होते हैं? एल एन टी में कार्य करते थे। कंस्ट्रक्शन और डेवलपर में क्या अंतर है? कंस्ट्रक्शन में पीपीपी का क्या अर्थ है? इनका कहना है कि इनका इंटरव्यू लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक चला। जो दूसरा इंटरव्यू मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ, ये भी इम्तियाज़ अहमद करीमी सर के बोर्ड में था। उनतीस जनवरी को इंटरव्यू था। ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट इनका मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग इंजीनियरिंग रहा है, ऑप्शनल ज्योग्राफी रहा है। चेयरमैन ने इनसे प्रश्न पूछा, graduation subject and some question related to course structure, which college, optional subject, what are you doing after graduation, in which districts you are giving interview and what is its longitude and latitude, service preference, coastal states. I told him all the coastal states. इन्होंने बताया है कि ऐसा इन्होंने जवाब दिया। इसके बाद now count it and tell me the number of, मैंने कितने स्टेट्स हुए। When day and night is equal, यानी कि ये सब जो प्रश्न पूछे गए इनसे वो ज्योग्राफी से संबंधित पूछे गए। ऑन which date. इसके बाद मेंबर वन ने इनसे प्रश्न पूछा, which subject you studied in graduation, what is partial differential equation. इसके बाद पूछा गया इनसे कि how will you use your graduation subject यानी कि mathematics in geography, how the Himalaya, Himalaya height can be calculated, some related discussion. In economic geography tell me different sectors, tax collection in which sector, did you know quinary sector, population of world, calculation of sex ratio method in India, which countries have reserve sex ratio, why cyclone is more frequent in Bay of Bengal than Arabian Sea. इसके बाद largest ocean of the world, is that the reason in early times rocket launches were mostly in Pacific Ocean. उनतीस तारीख का ये भी इंटरव्यू है। सोशोलॉजी इनका ऑप्शनल पेपर है। बीटेक मेटलर्जी से इन्होंने किया है graduation. Which department, which college, optional subject, service preference, ये प्रश्न पूछे गए इनसे। Why this area, civil service, what do you mean by diversity in service, where does Bihar lie in ranking, per capita income के बारे में इन्होंने पूछा। What is per capita income of Bihar, what are the five reasons of backwardness of Bihar, what are the step you would take as development commissioner of for the upliftment of Bihar. एक चीज़ याद रखिएगा कि ये वाला प्रश्न बहुत सारे बच्चों से पूछा गया है कि बिहार की पिछड़ेपन के आप पांच कारणों को बताएं और आप इन जो रीजन्स हैं उनके समाधान के लिए क्या करेंगे। Why are the industrialist not willing to set up industries in Bihar, how do you define metallurgy and materials, which is the hardest metal, why is diamond the hardest non metal, what are the differences between diamond and graphite, which, which are the metals found in Bihar, which are the minerals found in Bihar, how would you extract silicon from sand, which body in Indian government does collect taxes and distribute revenues. Member 2 ने इनसे प्रश्न पूछा, what are the differences between the fundamental rights and directive principle of states, how many fundamental duties are essential in the constitution, which article does contain fundamental duties, how many all India services are there, which all, which all are the all India services, why is Indian foreign services is not an all India service.
पूछा गया कि where do the proceeding start for creation of a new all India services, why is not started in the Lok Sabha, which authority does administrate oath to the president, which authority did administrate oath to Joe Biden, which authority did administrate oath to Kamala Harris, from where did Indira Gandhi contest election for the first time when she became prime minister, when was the first IIT established in India, what are the differences between IITs and NITs, why at all NITs were created, what are nanomaterials, how are nanomaterials significant, what are the difference between the minerals and ores. यानी इनसे बहुत सारे फैक्चुअल क्वेश्चन पूछे गए। ये 18 जनवरी की इंटरव्यू सेकंड शिफ्ट में हुई थी। इनका ऑप्शनल पेपर जो सॉरी इतिहास है। अध्यक्ष से प्रश्न सर ने प्रश्न पूछा इनसे ऑप्शनल क्या है, स्नातक 2007 में अभी तक क्या कर रहे थे, किस विषय से पीएचडी की है, हॉबी क्या है, उस भोजपुरी लेखक का गायक का नाम बताइए जो बिहार के गांव-गांव अपनी मंडली के साथ घूम-घूम कर नाचते गाते थे, लोगों को जागरूक करते थे। भिखारी ठाकुर द्वारा रचित सर्व सर्वप्रसिद्ध नाटक का नाम क्या है, औरंगजेब की अच्छाइयाँ बताइए, बाबरनामा इतना फेमस क्यों हुआ, साइमन कमीशन क्यों भारत आया था और उसका विरोध किस बात को लेकर हो रहा था, हेमू के बारे में बताइए। इसके बाद प्रथम बोर्ड मेंबर ने इनसे प्रश्न पूछा, बिहार में पर्यटन काफ़ी कम है, किन प्राचीन ऐतिहासिक स्थलों को पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित किया जाना चाहिए जो अब तक नहीं किए गए हैं। इनका जवाब था कि बाबर और नागार्जुन की पहाड़ियों को विकसित किया जाना चाहिए। बराबर पहाड़ियाँ क्यों फेमस हैं, उनका निर्माण किसने करवाया था, उन गुफाओं का निर्माण किनके लिए करवाया गया था। द्वितीय बोर्ड मेंबर ने इनसे प्रश्न पूछा कि बिहार में कौन सा जगह देसी हथियारों के निर्माण के लिए कुख्यात है, इसके पीछे ऐतिहासिक कारण क्या रहे हैं, इतने दिनों बाद आज भी वहाँ के घरों में हथियार बनाना आम बात है, इसके पीछे क्या कारण है, मोहम्मद बिन तुगलक क्यों प्रसिद्ध थे, उसके कुछ गलत निर्णय बताइए। आज भी वह एक सीएम है जिन्होंने अपने राज्य में तीन राजधानी बनाने की बात की है, कौन है वो, तीन राजधानी बनाने के क्या कारण हैं, इसमें आप सही मानते हैं या गलत मानते हैं इसे आप। फिर तीसरे बोर्ड मेंबर ने कहा आप तो बिहार के मूल निवासी हैं, तो इन्होंने कहा कि नहीं मैं यूपी का रहने वाला हूँ। फिर इनसे प्रश्न बदलते हुए पूछा गया कि तो आप यूपी छोड़कर बिहार क्यों आना चाह रहे हैं, जबकि बिहार तो बहुत पिछड़ा हुआ एक राज्य है, आपको इसके विकास की जिम्मेदारी दी जाए तो आप कौन से तीन काम करेंगे। इसके बाद इनसे प्रश्न पूरक प्रश्न भी पूछे गए इस पर, पीएचडी किस यूनिवर्सिटी से की है, इनका ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, ऑप्शनल सोशियोलॉजी है, हॉबी बैडमिंटन एंड पोएट्री है। चेयरमैन सर ने प्रश्न पूछा, what is your graduation subject, optional paper, hobbies. Are you interested in Hindi literature? Recite one of your poetry. Tell me about contribution of M N Srinivas. What is compromise marriage? What is temporary marriage? Where temporary marriage is the practised in India? Define the thrust in mechanical terms. Who is the father of mechanical engineering? What is the contribution of James Bond, James Watt? What is the fourth pillar of democracy? Is media free nowadays? Which news channel do you watch? Then cross question on that. What is relevance of 23rd, 24th, 25th, 26th January? Netaji was member of which party? How many times was the president of Indian National Congress? Why did he resign from Congress? Who gave the title Mahatma to Gandhi? Who is Loknayak? Contribution of J- Jayaprakash Narayan? Which district did he belong to in Bihar? Tell me the how me- members of Constituent Assembly was elect- selected and cross question on that. What was the difference between non-cooperation and civil disobedience movement? What is the right to recall? Which state has made provision regarding it? What is NOTA and is it mentioned in Constitution? Tell me latitude or longitude of Bihar. Is word God or Ishwar mentioned in the Constitution of India? Is word federal mentioned? Tell me about second law of thermodynamics. What is entropy? And question following that. इनका ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट मैथमेटिक्स ऑनर्स है। इन्होंने ऑप्शनल ज्योग्राफी ले रखा था। इम्तियाज़ अहमद करीमी सर की बोर्ड में इनकी इंटरव्यू थी। चेयरमैन ने इनसे प्रश्न पूछा, पोस्ट प्रेफरेंस क्या है आपकी, ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट क्या है, मैथ्स है तो फिर ज्योग्राफी क्यों लिया रखा आपने ऑप्शनल पेपर के रूप में, सॉरी ऑप्शनल पेपर के रूप में। मैथ का डेफिनेशन बताइए, मैथमेटिक्स और अर्थमेटिक में क्या फ़र्क है। एक मैथ का क्वेश्चन की दो काऊ दो दिन में दो लीटर दूध देती हैं तो दस काऊ दस दिन में कितना <laughs> लीटर दूध देंगी। इसके बाद हॉबी क्या है आपकी, क्या सीखते हैं आप उन लोगों से, आप उनके उन्हें क्या दे पाते हैं। इसके बाद इनसे प्रश्न पूछा गया कि एग्रीकल्चर इंडिया में कितने तरीके से होते हैं, क्रॉप सीजन कौन-कौन से हैं, खरीफ क्रॉप के नाम बताइए कुछ, शुगर केन का हार्वेस्टिंग सीजन कब होता है, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स क्या होते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या हैं, हाई कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन, एक स्टेटमेंट दिया, इसके बाद उनको एनालिसिस करके बताने के लिए कहा गया।
इंटरफेथ मैरिज कै, कै, कैसा है? आर्टिकल 25 में राइट टू प्रोपगेशन है, प्रोपगेशन और कन्वर्जन में क्या डिफरेंस होता है? इनका इंटरव्यू 29 तारीख को था, 29 जनवरी को। इनका ऑप्शनल पेपर हिस्ट्री है और इनका ग्रेजुएशन का पेपर कॉमर्स रहा है। इसके बाद चेयरमैन सर ने इनसे प्रश्न पूछा कि ग्रेजुएशन में आपका सब्जेक्ट क्या है, ऑप्शनल पेपर क्या है, वर्तमान में कहीं आप जॉब में हैं या नहीं। दिल्ली में लाल किला पर जो घटना घटी थी उस घटनाक्रम को आप कैसे देखती हैं? शाहजहां को औरंगजेब ने कहाँ पर कैद किया था? कभी आगरा गई हैं आप? दिल्ली के लाल किले के अलावा और कहाँ पर लाल किला स्थित है? गुलाम वंश के बारे में बताइए। तराइन के युद्ध में मोहम्मद गौरी ने किसको हराया था? संविधान कैसे बना? किन किस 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 देश से क्या क्या लिया गया है? आगरा से दिल्ली राजधानी किसने हस्तांतरित किया? रोहतास डिस्ट्रिक्ट की ऐतिहासिक विशेषता, विशेषकर शेरशाह टॉम में हिंदुस्तानी कला का क्या देखी? रोहतासगढ़ का किला किसने बनवाया? Balance sheet, profit loss accounting यानी कि कॉमर्स सब्जेक्ट होने के कारण इनसे इस तरह के प्रश्न पूछे गए। इसके बाद मैं वर्तमान में रेवेन्यू सेक्शन में हूँ तो रेवेन्यू से रिलेटेड भी इनसे कुछ प्रश्न पूछे गए। इनके बाद इनसे हॉबी से संबंधित कुछ प्रश्न पूछा गया। तो आज मैंने लगभग छः से सात कैंडिडेट की इंटरव्यू में पूछे गए प्रश्नों का आपके साथ साझा किया। अगर आपको हमारा यह प्रयास अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।